मैं अम्तार खापुर हूँ और आजाद अधिकार सेना पार्टी का राष्ट्री एद्यक्षू हमारी पार्टी का मुख तुद्देश अन्याय अत्याचार और भस्टाचार का विरोद किया जाना है और इसी संदर्व में आज हमारा यहां नोयदा का कार्ट्रम था जहां हमने किसानों के संदर्व को देखा और वहां ग्यात्तुआ दिकिस प्रकार नोयदा प्लादिकरण वालों ने और एंटी किसी ने पस्ट घोर भस्टाचार करते हुए अलग अलग दरों पे लोगों को वाउजे दिये उतना ही नहीं यहां के स्ट्रियम और एसीपी ने जो लोग को अपने हग की मान कर रहे से उन महिलाओं के साथ बरवरता पुरुव अकमार पीट के हैं हमारी पार्टी में यह निरने निया है कि हम आंदोर्म उन्गर्ट किसानों के साथ पुरी तरह खड़े होंगे उनकी जो लड़ाई है मियाईक विदिक उसमें का साथ देंगे जिन अब सब्सक्राइब पुलिसियां बरवरता की है उनके खिलाफ फाई यार्दर्ज करने के लिए हमारी पार्टी कोड जाएगी यह हमारे निरने लिया है दूसरी बात यह है कि हमारी पार्टी मुख्य रूप से दोहजार पचीस का जो दिल्ली विधांसवा चुनाव है आगामी प्रस्तावित उसमें आजाद अजिकार सेना पूरी दमखम के साथ दिल्ली में आना चाहेगी आएगी और उसके लिए हमने कारे शुरू किया है कल ह हमने उसके लिए जंतर मंतर पे अपना पहला धरना विरोध प्रदर्शन प्रस्तावित रखा है जहां विशेश करके दिल्ली सरकार में जो भोर भरस्टाचार चल ला है यह हम सभी जानते हैं कि भरस्टाचार के विरोध के नाम पे लोगों में कथित रूप से एक बहुत बड़ी आशा पैदा करने के बाद भी यह बेहट कस्ट का विशेरहात श्री अरविंद के जिरिवाल जी ने इस प्रकार से लोगों की सारी जो उनकी आशाएं बंधी थी उन पर कुशारा पात किया आज नौबत यह है कि वह पुलिस के लोगों का समन नहीं लेकते हैं ऐड़ी के हां जाते नहीं है फाच पांज बारूल को समंं दिया है आप नहीं जा रहे हैं मेरा यह प्रश्ण है उनकी तूलना दुऊरप परिम लेकर मामले कर दी और उनको सुप्रीम कोर्ट लिखके कह रहा है कि इस मामले में सीधे सीधे प्रस्टाचार प्रमारित हो रहा है तो हमारी पाल्टी मूल रूप से जिस प्रकार का छद्म दिल्ली में हुआ दुर्भाग्य वर्ष्ट जो कुछ हुआ उस और हमारी पाल्टी से लेकिन किया नहीं उन मूल सिध्धांतों के साथ चलते हुए दिल्ली में हम वास्तों में अन्याय अत्याचार प्रस्टाचार से रहित स्थिती पैदा करने में अपना योगदान दे सके इसके लिए हमारी पाल्टी दिल्ली में 2025 के चुनाओं के लिए पूरे शिदत से कारे करें कि एक दिल्ली में अन्यस्थारों के साथ साथ बिल्ली में हमारी कारें करेगी अगामी दोटर पट्रेसित की आप बात कर रहे हैं तो आम आदमी पार्टी के सास्थ बीजेपी भी क्योंकि दो कहीं जो मुख्य जल है वो चुनाओं में होंगी यूंगे तो किस तरीके से उनको और चुनाओं आप देने वाले और किस तरीके से लोगों तक उसको किस तरीके से समझाएंगे तो कि अगर भष्टाचार की बात देखिए इसमें दो बाते हैं एक तो यह है कि जो दिल्ली कास्ति की जुष्थिति है कि श्री अर्विंद के जिरिवाल ने भ्रष्टाचार की विरूद की बाते कहीं और यह बात मैं समझता हूं कि लगवग अब ज्यादा तर लोग इस बात को बख्वी स्विकार कर चुके हैं अमानना शुरू कर चुके हैं कि उस मुद्दे पर विफलता हैं इनकी इस बात को वाटने बहुत अच्छी बात कहें कि भारतिय जन्ता पारेटी है उसके जुन्जों तत्य है ब्हारती जंता पारेटी का जहां तक प्रश्म है हमारा यह सफ़च मानना और मैं समस्ता हूं कि हर को इस बात से सहमत होगा कि भारती जंता पारेटी के लिए भरश्टाचार कभी एक मुद्दा नहीं है मैं देखता हूं कि सोशल मीडिया पर रोज कई नाम करते हैं वे नाम जो इनके निशाने पर नमबर एक पेच्छे और उनके सरकार जैसे उनकी सरकार में मंत्री बने वैसे ही वह पौचरतम एंटिटी हो गए इन नामों को गिनाना बार-बार उन्हीं नामों किनाना जो पर को तो सच लगने लगे तो हमें भी सच को बार-बार कहना पड़ेगा और यह बात सामले लाना पड़ेगा कि किस प्रकार से भरस्ताचार विरोध का भारती जन्तापार्टी का जो मुद्दा है कजिस मुद्दा उसका एक मात्र रर्थ है विपक्षटाओं तो यहां दो तो उसका अंत्तों हो सके न्याय और कानून हम भाजपा में चले जाए गेजडीवाल जी के साथियों ने बार-बार कहा कि आज इसी सोधिया जी और वो चले जा संचे सिंग इसे चाहिए कि आज चले जाए कल को मुकदमे खतम हो जाए उन स्थितियों से अलग एक ऐसी इतर बने जहां सिर्फ और सिर्फ न्याए और सदस विस्त वार्टी की बात की हैं दूसरी विभिन पार्टियां जो कि चाहिए अगर मुख्यता बात लें अन्य पार्टियां भी लड़ती हैं उनका भी मुख्यमुद्धा यही रहता है कि हम बच्ताचार को मिटाएंगे और जंता तक जो सबसे मुख्यताम लाब है वो अजिकत तक हम पहुंचा पाएंगे तो उसमें कुछ अलग है या मुख्य विचारधारा के वर ब्रज्टाचार भी देखिए मैं यह मानता हूं अलग का प्रश्म सिर्फ इतना भर है जो एक कथनी और करणी का अंतर होता है ऐसा घर्फ रहे ह Bowl लेकिन स्क्रिश्वास के रही है आ चानी शब्दों की लड़ाई है उसका उतरी है कि मैं कुछारा हूं किमत तब वोगी जब मैं कह रहा हूं उसको मैं और मेरे साथ ही या भीस है कि जब जमीन स्षिता रहाँ बात को项ने आचके कोई माने कि सब्सक्राइब दिल्ली के अगर बात करें तो कोई सांकिति या कोई आप अपना पादिकारी चुनाओं में उतारेंगे ताकि लोग उस पार्टी को जान सकें या विचारदार रहें साथ सीटों में से किसी सीट पे दो है चुनाओं में जहां भी संभा होगा हमारे दो प्रत् करता यह है कि जैसा मैंने कहा कि हम जो कहें उसकी योग्य हो यह नहीं कि आज कुछ कह रहा है कल को जैसे के इजिरिवाल साहब जिन पर सब्सक्राइब के वह आइकॉन थे विदेशों तक आइकॉन तो वह पुना पुना हुए चीज को लोग के सामने आए कि मैं कुछ और कह है कि हमारे जो साथिया में हम उस पर सिद्दत से खड़े रहें के जिरिवाल जी ने कहा और मैं जिरिवाल जी का विशेश नाम इसे लुगात पूर्हों ने आशाए विशेश जगाई थी हमां वैसे मुद्दे जिनको अंचुए मुद्दे उनको छुआ लेकि छूपे उन लोगों के डोनर्स के नाम की एक समय था एक रुपए विजू दे रहा है उसका नाम आपने वेबसाइट में रखा है आज आप उनका वेबसाइट देख लिजे के वाल स्वा प्रसंसा के लावा कुछ नहीं है तो हमारी पारिटी पुना हुआ धोखा धड़ी न करे मेरे ल कहने मैं कि ऐको विल्कुल जी रो से हम लोग कर रहा है कर पूछ नहीं रहा है यह कहने और करने की सामांता हमारी हो पाए मैं वह थिलाना चाहता हूं जिसमें कहने और करने की सवांता बने कि ऑलत, मेरा यह मानना है कि उनंका तह दिल से स्वागत है दूसरा प्रश्म महलाओं को लेके मासे मैं कहना चाहूंगा मैरा यह कि यह improve वर्ग जो उपेक्षित है कहीं न कहीं या दूसरों के कुल्णा में जिसको ज्यादा समस्या है जो भी फ्रिंज होता है हमारी पार्टी का यह मानना है कि मेंस्ट्रीम से बढ़के फ्रिंज का ध्यान रखा जाना आवश्यक है किसी भी रूप में कहीं भी को फ्रिंज पर आ ज जा रहा है उसकी आवाज किसी कारण से जैसे उदाहरन के लिए मैं कहूं आपने महिलाओं की बात कि एक फड़ांपोटीं रिस अगया औक समक्रशा एक व्रगर्न यह फ्रिंज ना है कैन रिटे हैं नहीं कोई जिल्द्रन है करें तो हमें सबसे पहले सभी मार्जिनलाइज़ इस्यूज को विशेश सेंस्टिविटी के साथ देखना पुड़ेगा अब अब इखा कि जो बीजेपी उसने प्रिश्टाचार के मुद्धे उठाके सिर्फ दिखावा किया है उस शेतर में कोई काम नहीं किया बीजेपी ने जन्धन जो आधार की योजना थी मोबाइल लिंग करनी की वो ती और दी मॉनिटाइज़ेशन नोट बंदी कराए गई चाहता हो कि लगभग तमाम लोगव इस बात को कहते हैं बार बार कहते हैं विवादिप तो क्योंकि इसके प्रमान नहीं होते हैं और कुछ प्रमान मिले भी कि ठीक पहले संभवत तीन सो या चार सो जिलों में उन्होंने भाजपा के लोगों ने उसी समय भाजपा के लोगों ने अपने कि नोट कंव रहे हैं कि वह जसे कि इसको इंसाइड ट्रेडिंग की शिकायतें रहे इसके प्रमान नहीं मिले बात उपानी सुप्राइग उन्हों सो खतम कर दिया उसमुद्य को नहींच हुआ इस देश का सबसे वड़ा भस्टा चाहता मैं यह कह रहा हूं उनकी और तमाम विवादित मुद्दे आज भी जैसे मान लीजिए यह अडानी साहब का मामला है आपने आप दो मुद्दे के देख लिजिए और राफिर का देख लिजिए आपने दुनिया में सबों की जाच कर दर्शिक तरीके से करा लेते हैं तो क्या हो जाता यदि आप बिल्कुल पाक साफ है आप तो दूसरों के घर में एक एक इंच में जाज कर रहे हैं तो क्या आपकी यह ड्यूटी नहीं है जैसे कि बतले कि सीजर्स वाइफ वाली जो बात कहते हैं कि वह कुई प्योजिए औ करा बनना चाह रहे हैं तो आपको राफिल और अडानी सिर्फ यहीं दो मुद्दे में आपको कह रहा हूं कि यहीं उसमें आपने इमांदारी से जाच करके लोग कह दिया होता आज आपके पास ताकत है वह आपकी आपका समय है लेकिन लोगों के मन में तो है कि आपने अड सब्सक्राइब करना अलग बात है दोनों में ताल में मुझे ऐसा में लगता है कि वैसा है जैसा भजबा उसको प्रदर्शित कर रहे हैं सर अजाद जो अधिकार सेना पार्टी है इसका मुख्य एक तरह से समझ में आगए कि नीव तो आपने ब्रश्टाचार को हटानी की रखिये लेकिन इस पर जो पेड़ बढ़ाएंगे चाहे वो कारिकरताओं की हो नेदाओं की बात तो आपने ऐसी कों से आहरताय रखी है जिसके बाद भी कोई आपकी पार्टी जॉइन कर सकते हैं चीजों कि आइसा कोई व्यक्ति ना है जो कभी भरश्टाचारी को कि हमने देखा है कि जब नीव रखी जाती है पार्टियों की तो यह कैसे हैं लोगों को नहीं रखेंगे जिनके पर क्रिमिनल केसे हैं उनको नह आज मुझे आप पुछा जा रहा है और मैं इसका कोई उत्तर दूंगा जो विश्वास कर रहा हूं तो आज मैं लंबे चौड़ उत्तर देंग और उसके मेरी बात सथा छुठी हो जाएगी अगर मेरी बात में बन होगा और मैं अपने बातों पर मैं खुद विश्वास करता हूँगा तो आप ही कहेंगे कि इसमें जो कहा हो किया लेकिन से इसको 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 बना रहे हैं तो उसको मैं कहुंगा दी जैसे कि वर्ड आफ होता है हमने कहीं है क्रिमनल आफ मुझे घ्र बैट एक मेरा से घ्र मैंelnा केशिज टोब चमनुओं भीर आफ किकांगा कि आपने वहाए कि आपने शीआ कर कीसे के को bell करूंप कि अपने नभावहें से मुझाग बनांपनीड़ न कर मिटब कर दिएए बहुत मैं वर्ड आफ माउथ को इस मामले में लोगों के जो लोगों के बताते हैं मुहलेक आदमी बताता है कि अच्छा है बुरा है हमारी स्क्रीणिंग मात उसके आधर को अर्वीन के जिवाल ने जो भाता पर आरोग लगाया है कि भाजपा ने विधाय को खरीदने के लिए 25 क्रो रहले जहाक है नहीं होता तो मुझा करते हैं जल्ली बिल्स करूंस अहि company करें दिया होता ने एक सब्संक्राइब तो बुक्त नहीं है कि त्ली तुम्हारे पास सबूत नहीं है कि तुम ऐसे आरोप आरोप के लिए ना लगा और मुझे लगता है कि यह परिपक्वता देश के लिए आवर्शक है कि जो आपका है सब्सक्राइब है उसका कोई न कोई आधार को यह मुझे विलागू हो और आप पर भी भारत करने राज्यों यह कोई मुख्य पार्टी आपको कहते कि आप हमारे साथ की जुड़के एलेक्शन तो ऐसा भी कुछ विचार है अभी हम मिल्कुल नए हैं अगर बड़ी पार्टि और नितीश कुमार ने गट बंधन तोड़के फिर से एंडी के साथ से रहे गए हैं मैं उसके साथ अपनी बात खत्म करूगा हमारा यह मानना है उस पर भी बलकि हमारी पार्टी एक स्टैंड भी लिया है हमने निर्वाचन आयोग को प्रत्यावधिन भी बेजा है में जाता है तो दल बदल मानते हैं यदि ए और बी मिलके घढ़बंदन करते हैं और एक पूरे के पूरे पूरे करिया कराब को भी दल बदल कानून के अंदर लाया जाना चाहिए इसकी हमारी पार्टी मांग कर रही है और हम इस संबंध में यह हर संभ़ प्रयास करेंगे क इसको कानूनी मानिता मिले चुकि वह भी सीधे सीधी जनता के साथ धोखा जाता है कि जब भी चुनाओं लड़ा जाता है तो उसमें धन सबसे बड़ा बुद्ध होता है या फिर मुस्लिम हिंदू पाक्षु या कोई भी धन के नाम पर ही जो भी चुनाओं लड़ जाते ह इनी मुद्धों को सबसे उपर रखा जाता है तो अभी हारी में को दिन पहले राम बंदे बन के तयार हो गया है एकदम गर्मातियों स्यासस पर चल रहा है अगर इस दोनों बुद्धे अब एकदम बीजेपी के सबसे जादा में पॉइंट पर हैं तो कि आपको लगता है क कि देखिए यह मानना है कि अगर कोई भी पाल्टी कि एसे उद्धे को जो जो नको लगता है कि ःदो च्व से लावे मैं यह मानता हूं कहीं नहीं मेरा यह मानना है कि विरोधी पारिटियों में एक कमजोरी इस बात की बार बारा जाती है जो कहने के उनको दिक्कत दे रही है जैसे आपने के जिरिवाज जिवाला कहा यह उन्होंने यह कहा दिया कि 50-50 करोड मिले तो अगर वह एक यही म अधानी वाग मामने में भी तुम हम वहां की बात रही हिंदल बग रिपोर्ट को नहीं मानें तुम्हारे पास कुछ है तो हमारे अंदर भी कमी है और हमें वक्ष के रुप में अपनी कम्यों को साव्य सुधार करना होगा कि अभी हम कुश हद तक त्थ्यों पर नहीं जा है कि उनको वास्तों में भाजपा को बैक फुट पर ला सके और जो धर्म का मुलम्मा है उनका उनको खंडित कर सके खंडित नहीं कर पाने की जो हमारी कम्योरी है उसका भाजपा लाव उठा रही है जब भी आपकी आजाद अधिकार सेना पार्टी जब भी चुनाव के उत जानते हैं कि हम सबसे कम्जोर पार्टी है अभी हम बिल्कुर शुरुआत में हैं इसलिए और कोई हम किसी को टक्कर नहीं दे पार है हम सिद्धान की लड़ाई लेत रहे हैं चक्कर अभी देने की अब मैं उच्छी उच्छी और लंबी लंबी बाते कहने लगूं वह जाए की जैसे की और पहुंगा यहां पर कई चीज़ों को सेंटर में ला ला दिया उसी तरह की की जिचों को पहले वह केंद्र अभी हम जगा मंदल के बीच में आप अपने आपको कहां पर देखते हैं हम लोग हमारी संभोत हैं कोई विधाय तो उसका उसकी जातिया धर्म नहीं देते हैं अब जिसे किसी के नाम के पीछे ही कुछ लिखा हुआ है मालिय चीर्सक है तो हमारे पजबूरी है कि विजाएंगे फला जाती का है या फला धर्म का है हम सब वेक्तियों को भिना जादि धर्म पूछे हम उपको स्थार देते हैं तो हम कमंडल में नहीं आए और हम धर्म क्या था क्या है प्राजी नहीं है